Hello my dear friends, मैं हूं योगेश और आप लोग हैं CADYogi में। आशा करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग AutoCAD में एक नई कमांड सीखने वाले हैं। आप लोगों ने थंबनेल तो देख ही लिया होगा प्रिंट के बारे में। तो आज हम लोग सीखेंगे कि AutoCAD में अपनी किसी भी ड्राइंग को प्रिंट कैसे कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हमें ध्यान रखनी चाहिए प्रिंट देते वक्त और एक सही प्रिंट हमारा निकलना चाहिए। साथ ही हम प्रिंट के साथ साथ ये भी देखेंगे कि किस तरीके से हमको PDF में फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है अपनी ड्राइंग को एंड या JPG format में कैसे कन्वर्ट करना है। इन सारी चीज़ों को हम अपनी ड्राइंग में देखने वाले हैं, अपनी इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो देर ना करते हुए चलिए हम लोग शुरू करते हैं।
ओके, तो मैंने अभी ये एक AutoCAD की फाइल ओपन कर रखी है और इस फाइल को ही देखेंगे हमें इसे कैसे प्रिंट करना है और PDF के थ्रू एंड PNG कैसे हमें बनानी है। तो सबसे पहले हम टॉप में आते हैं, तो यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिलता है प्लॉट करके, ये इसको आप क्लिक करना है एंड यहाँ पे ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसमें सारा सेटिंग है किस तरीके से हमें प्लॉटिंग करनी है, प्रिंट करना है। एंड इसके अलावा एक मैं आपको शॉर्टकट बता देता हूँ कि अगर आपको शॉर्टकट यूज करना है तो Ctrl+P दबाएंगे तो सेम शॉर्टकट ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं ऑप्शन क्या क्या है। पेज सेटअप में सबसे पहले नेम आएगा। यहाँ पे अगर आप नई सेटिंग ले रहे हैं, नई सेटिंग करनी है तो नन करना है। अगर आपने पहले से कोई प्रिंट दे रखा है तो प्रीवियस प्लॉट कर देंगे तो अपने आप प्रिंटर ले लेगा। तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना एक, मैंने नन कर दिया और एक प्रिंटर ले लेना है, ठीक है। अभी मेरे पास में कोई है नहीं तो मैं वन नन करके ही कर लेता हूँ। यहाँ पे कोई प्रिंटर होता तो आप प्रिंटर ले सकते हैं यहाँ से, ठीक है। यहाँ पे प्रिंटर लेने के बाद यहाँ पे आपको शो करेगा कि क्या साइज रखना है, जो भी प्रिंट देना है आपको उस प्रिंट का पेपर का साइज क्या है। तो नॉर्मली लोग ज़्यादातर किसमें देते हैं, यहाँ पे ऑप्शन आ गया A4 का, ठीक है। मैं बेसिक चीज़ लेके चल रहा हूँ। A4 का साइज मैंने सिलेक्ट कर लिया है एंड यहाँ पे कुछ ऑप्शन आ जाएंगे what to plot. इसमें कुछ ऑप्शन है जैसे डिस्प्ले का आप कर दिया तो डिस्प्ले में क्या होगा, जो भी डिस्प्ले पे दिखेगा इसको हम वन नोट करके चेक करते हैं। तो यहाँ पे हाँ शो हो रहा है, तो मैंने वन नोट कर दिया है ऐसी इसको दिखाने के लिए कि ये मेरा ऑप्शन ओपन हो जाए। तो प्रीव्यू अगर देखेंगे तो इसमें जो भी चीज़ आपकी विंडो पे ओपन है, जैसे कि मैं अभी इसको जूम कर देता हूँ इतना एंड फिर प्लॉट करके मैंने वन नोट किया एंड डिस्प्ले में चेक किया तो ये जो भी जितना भी हमारा विंडो में दिख रहा है डिस्प्ले में वो प्लॉटिंग या वो प्रिंट दिखाएगा। एंड इसमें और ऑप्शन भी है, एक्सटेंट है। एक्सटेंट में क्या करेगा कि ये जितना भी इसमें आ रहा है, ये एक्सटेंड करके शो कर रहा है, ठीक है। पूरा प्रिंट आपका जितना भी आपका वर्किंग प्रिंट है वो सारा दिख जाएगा इसमें, जो भी विंडो में अपना काम हो रखा है, ठीक है, जो भी अपने डिस्प्ले पे, ठीक है। लिमिट है, लिमिट में क्या है कि इसमें आपका लिमिट लेना पड़ेगा, तो ये तो इतना काम का नहीं है आपको। एंड फोर्थ आएगा विंडो, ये सबसे काम का है, यही आपको यूज करना है। विंडो लेंगे आप, then यहाँ पे आपको सिलेक्शन पॉइंट देगा दो, मैंने सिलेक्शन पॉइंट लिया एंड एक सिलेक्शन पॉइंट ये लिया। तो यहाँ पे सिलेक्शन करके प्रीव्यू देखेंगे तो ये मैंने प्रिंट सिलेक्ट कर लिया है। अभी ये क्या है कि सही से दिख नहीं रहा, तो इसमें हमें क्या करना है, कुछ काम करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आपको सेंटर टू प्लॉट रखना है कि जो भी प्रिंट रहेगा यहाँ पे देख रहे हैं ये सेंटर में ले लिया पेज के, ठीक है। अभी ये पोर्ट्रेट दिख रहा है, मेरी ड्राइंग बनी है लैंडस्केप में, तो मैंने यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा, इसको लैंडस्केप कर देना है, ठीक है। ये लैंडस्केप कर दिया, आप देख रहे हैं पूरा फिट प्रिंट आ गया मेरे पेपर पे, पूरा ये प्रॉपर प्रिंट हो गया, ठीक है। तो ये सेटिंग आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद में क्या चीज़ है, फिट टू पेपर में भी है, आपको अगर 1:1 में प्रिंट लेना है, एक्चुअल प्रिंट लेना है तो 1:1 कर सकते हैं। कोई भी अगर आप गेज टाइप का बना रहे हैं, इंडस्ट्री में नॉर्मली गेज या कोई पार्ट बनाते हैं जिसे एक्चुअल हमें प्रिंट पे काटना पड़ता है, तो 1:1 में लेते हैं कि एक्चुअल जो हमने बनाया है वो साइज प्रिंट में निकले, ठीक है। और नॉर्मल प्रिंट देना है तो फिट टू पेपर कर देंगे आप। यहाँ पे इंचेस mm का आ गया ऑप्शन। सो ये चीज़ें क्लियर हो गई। अब यहाँ की कुछ विंडो है, ठीक है। कभी कभी क्या होता है फ्रेंड्स, ये आपको ये नीचे एरो दिख रहा है ना, यहाँ ध्यान रखें ये कभी ऑफ होता है, इस टाइप में अनक्लिक होता है, तो हमारी विंडो इतनी ओपन आती है और लोग बहुत परेशान हो जाते हैं कि अरे इतना ही क्यों आ रहा है, और भी सेटिंग थी वो कहाँ चली गई। तो ये ध्यान रखना आपको, इसे क्लिक करना है, ये पूरी सेटिंग इसकी ओपन हो जाएगी, ठीक है। अभी क्या है कि मैंने यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे आ गया प्लॉट स्टाइल टेबल, तो मैंने यहाँ पे नन कर रखा है। नन करने पे अगर मैं प्रीव्यू चेक करूँगा तो जो भी एक्चुअल मेरा प्रिंट बना हुआ है, जो भी कलर मैंने दिए हैं प्रिंट में, वो सारे कलर आ गए हैं, ठीक है। अभी मुझे मान लीजिए अपना प्रिंट ब्लैक एंड व्हाइट चाहिए, ठीक है, कलर नहीं चाहिए, मेरे पास ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंटर है, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन याद करना पड़ेगा मोनोक्रोम, ठीक है। और ऊपर मैं नहीं जा रहा हूँ, मेन जो हमारा काम का है मोनोक्रोम, इसको क्लिक करना है आपको एंड प्रीव्यू करना है, ठीक है। तो ये आपका ब्लैक एंड व्हाइट हो गया, ठीक है। अभी आपका ये ऑप्शन नहीं हुआ है, इसका क्यों नहीं हुआ है, शायद ये मैं कुछ बनाने की सेटिंग में है। अगर मैं इसको इससे मैच कर देता हूँ तो चेक करते हैं एक बार, एंड फिर चेक करते हैं मोनोक्रोम, विंडो में गए, एंड ये देखिए पूरा ब्लैक हो गया, ब्लैक एंड वाइट हो गया सारा कुछ, ठीक है। ये लोगो है, लोगो में कलर ऑलरेडी था तो ये नहीं लेगा क्योंकि ये लाइंस में नहीं है। तो और ये सारा चीज़ ये ऑलरेडी ब्लैक एंड वाइट ही निकलेगा हमारा, और ये सारा ब्लैक एंड वाइट हो गया है, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, मोनोक्रोम। एंड ये है कुछ हिडन है, हिडन में लेना है, एंड अलग अलग ऑप्शंस हैं आपके यूज के हिसाब से। देख रहे हैं किस टाइप से इसने ड्राइंग को हिडन में कर दिया है, प्रॉपर ड्राइंग नहीं दिख रही है। एंड यहाँ और भी ऑप्शन है, शेड है, ये सारे सेटिंग है। आप इसमें आपको एज डिस्प्ले रखना है, और अगर आपकी कोई अदर रिक्वायरमेंट है तो आप इस पर रिसर्च कर सकते हैं, एज डिस्प्ले से छोड़ देते हैं, ठीक है। क्वालिटी नॉर्मली रखनी है, और भी है यहाँ पे मैक्सिमम कस्टम है, नॉर्मल करें इसे। प्लॉटिंग बैकग्राउंड नहीं रखना है, प्लॉट ऑब्जेक्ट लाइन वेट रखना है। इसका मतलब क्या है कि अगर आपने कोई यहाँ पे लाइन वेट दे रखा है, कोई साइज की लाइन वेट ज़्यादा बढ़ा रखा है तो वो भी शो होगा। इसको अनचेक कर देंगे तो वो चीज़ शो नहीं होगी, ठीक है। प्लॉट ट्रांसपेरेंट, प्लॉट विद स्टाइल, ये चीज़ें। एंड एक काम की चीज़ इसमें आपकी ये चीज़ है कि प्लॉट स्टैम्प ऑन, ठीक है। कभी कभी क्या होता है फ्रेंड्स, जैसे कि आप जब ड्राइंग प्रिंट करते हैं तो कुछ चीज़ होती है प्रिंट के साइड में लिखा हुआ आता है ड्राइंग के, वो इसलिए आता है क्योंकि जैसे कि ये मेरी ड्राइंग है तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे मेरी टर्म्स एंड कंडीशन लिखी आए कि ये कंपनी की प्रॉपर्टी है एंड इसको कोई प्रिंट को कॉपी नहीं कर सकता है, या फिर मैं और कुछ डालना चाहता हूँ कि ये प्रिंटर मेरा जो भी प्रिंट दिया गया है कौन से सिस्टम से दिया गया है, ये सारी सेटिंग्स हैं। तो वो प्लॉट हम कर सकते हैं। देखते हैं एक बार, मैंने ये सेटिंग कर दी दोबारा से आपको दिखाने के लिए, ये मैं ले लेता हूँ एंड इसको अदर ये सेम सेटिंग कर दी एंड प्लॉट स्टैम्प ऑन कर दिया, ठीक है। ये यहाँ पे इसको वही कर देते हैं और इसमें यहाँ पे ये दिखा रहे हैं, इसको हम लैंडस्केप कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे स्टैम्प आ गया, ठीक है। बड़ा आ रहा है, इसकी सेटिंग करनी पड़ेगी, छोटा हो जाएगा। तो सी योगेश यूजर यूट्यूब ऐसे करके इसने सेटिंग बता दी, ठीक है, कहाँ पे ये रखी हुई फाइल। आपको इसको स्टैम्प को ऑन करना है, अपने साथ स्टैम्प बनानी है तो यहाँ पे आप अपना कुछ भी डाल सकते हैं और यहाँ लिख सकते हैं स्टैम्प के लिए। और एडवांस में कुछ जाना है तो कहाँ पे स्टैम्प आना चाहिए, हॉरिजॉन्टल पे आना चाहिए, ठीक है, बॉटम लेफ्ट में या बॉटम राइट में आना चाहिए। ओके करेंगे तो यहाँ शो हो जाएगा, यहाँ पे आएगी। तो स्टैम्प की लोकेशन क्या होनी चाहिए, इस तरीके से आप यहाँ पे ये चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है और ये बहुत काम का भी है, आप इसको यूज कर सकते हैं।
एंड यहाँ तो आप देख रहे हैं ड्राइंग ऑफ पोर्ट्रेट में है, लैंडस्केप में है, ये नॉर्मल चीज़ है, तो ये चीज़ें आ गई। तो इस तरीके से आप अपना यहाँ से कोई भी प्रिंट आ गया एंड then यहाँ पे आपको प्लॉट कर देना है, ठीक है। ये प्रिंट चला जाएगा। अभी मेरा प्रिंट नहीं आया क्योंकि मेरे पास कोई प्रिंटर नहीं ऐड है, बट इस तरीके से आपको प्रिंट दे देना है। तो अब आप समझ गए, इसमें मुझे नहीं लगता और कुछ बच रहा है। आपने ये समझ लिया पेपर का साइज क्या रखना है, ठीक है। जो भी पेपर का साइज हो आपका यहाँ पे आ जाएगा, वो आप ले सकते हैं। और ये सारी चीज़ें हो गई, 1:1 का समझ ही लिया हमने। अब नेक्स्ट चलते हैं, अगर हमको इस ड्राइंग को PDF में कन्वर्ट करना तो कैसे करेंगे। तो सेम प्रीवियस प्लॉट कर दिया मैंने एंड या नन भी कर सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन आएगा ऑटोकैड PDF, ठीक है, AutoCAD PDF high quality web and बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे एक ऑप्शन है ड्राइंग टू PDF, simple इसको लीजिए, ड्राइंग टू PDF, window में जाके अपनी ड्राइंग को सिलेक्ट करें, जितना भी पोर्शन को आपको PDF में कन्वर्ट करना है आपने वो ले लिया एंड यहाँ पे ये चीज़ आ गई इस तरीके से एंड मैंने इसको प्रिंट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे ये सेव करने को बोलेगा, ये मेरी फाइल का नाम है, इसको मैंने सेव कर दिया एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से मेरी फाइल ये PDF convert हो चुकी है। ये ओपन हो रहा है, ये देखिए ये PDF मेरा हो गया है, ये प्लॉट स्टैम्प लगा हुआ आ गया है, नहीं चाहिए तो आप इसको अनचेक कर सकते हैं और ये मेरा खुल गया है। यहाँ पे फाइल रखी है मेरी, ये डेस्कटॉप पे ये रखी है PDF file, ये मेरी PDF file बन गई है, ठीक है। इसी तरीके से वही सेम सेटिंग है, PDF अगर कलर में करना है तो कलर कर सकते हैं, मोनोक्रोम को अनचेक कर देंगे। इस तरीके से यहाँ पे आपके बहुत सारे drawing to PDF, drawing to JPG, drawing to PNG, एक देख लेते हैं JPG का भी। इसने यहाँ पे क्या यूज कस्टम पेपर प्लॉटर्स कर देता हूँ मैं एंड विंडो में जाके यहाँ पे मैंने ये सिलेक्ट कर लिया एंड मोनोक्रोम को अगर हटाना तो हटा सकते हैं, नन कर दिए एंड सॉरी कुछ रह गया यहाँ पे हमारा, इसको सेंटर टू प्लॉट करना था, लैंडस्केप करना था एंड ये इस तरीके से आपका ये कलर में प्लॉट हो जाएगा एंड डेस्कटॉप पर रख देंगे इसको, JPG file बन जाएगी हमारी। सो ये मेरी फाइल है कोई, ये JPG file है, देख सकते हैं। ब्लैक एंड व्हाइट करेंगे तो ब्लैक एंड व्हाइट बन जाएगी, या कहीं भी आप इसको सेंड कर सकते हैं अपनी फाइल को। तो ये JPG बन गई, PDF बन गई। मुझे लगता है कि अभी आपको क्लियर हो गया होगा कैसे प्रिंट करना है, PDF बनाना है और JPG बनाना है, और कुछ इसमें ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है, नहीं तो फिर आपको कन्फ्यूजन हो जाएगी। जो आपको काम की चीज़ है उसी पे जाएँ, इसमें आपका सारा काम हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि काफ़ी कुछ क्लियर हो गया है इसमें, और आपको अगर इसी टाइप्स में तो अगर आपको इसी टाइप्स की और भी वीडियोस चाहिए हैं तो आती रहेंगी और हम नेक्स्ट वीडियो और भी कुछ नया लेके आएंगे। आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और चैनल को शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड के साथ में। कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में जरूर मुझसे पूछ लें, नेक्स्ट टाइम आपको मैं उसको डाउट को क्लियर करूंगा। आज के लिए इतना ही, बाय बाय फ्रेंड।